हेलो दोस्तों, हमारा डेयरी फार्म चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे पशुओं की deworming के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि पशुओं की deworming होती क्या है। deworming का मतलब होता है कि पशुओं के पेट के कीड़ों की दवाई देना और पेट के कीड़ों का खात्मा करना। तो पशुओं के पेट के कीड़े होते हैं वो बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिए। तो दोस्तों मैं आज आपको जो बोल्स दिखा रहा हूँ ये जियो वेट सोल्यूशन कंपनी की है, जियो वर्म। तो ये बहुत ही बढ़िया बॉल्स है और हर्बल बॉल्स है, ये आयुर्वेदिक है। अभी ये देखिए मैं अपने सभी पशुओं को ये बॉल्स जो है दे रहा हूँ। तो मैं आपको देने का तरीका भी बताऊँगा। तो अगर आपको ये बॉल्स चाहिए तो आप मुझे WhatsApp group पर डिस्कशन में मैंने अपना WhatsApp group और WhatsApp number दे दिया है, तो वहाँ से आप मेरे से संपर्क करके ऑनलाइन ये बॉल्स मंगवा सकते हो। और भी अगर जियो वेट की कोई भी मेडिसिन चाहिए तो आप मंगवा सकते हो, या किसी और कंपनी की कोई भी मेडिसिन चाहिए तो मैं सभी मेडिसिन आपको दे दूंगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आटे के पेड़े को जो है गुड़ लगा लेना है अच्छे से, ये देखिए, और उसके बाद बॉल्स को निकाल कर पेड़े में रख लेना है। तो ये देखिए सबसे पहले मैं बॉल्स दिखा दूंगा आपको। तो ये देखिए ये हर्बल बॉल्स है, आयुर्वेदिक है, ये जड़ी बूटियों से तैयार की गई। और ये एक ही बॉल्स आप गाभिन पशु को भी दे सकते हैं और वैसे जो पशु है उसे भी दे सकते हैं। हर एक पशु को ये बॉल्स आप दे सकते हो। ये देखिए अभी मैं इसको आटे के पेड़े में रख दूंगा और अच्छे से पेड़े को इसको बंद कर देना है ऊपर से, तो पशु बड़े आराम से ये बॉल्स खा लेंगे। ये देखिए, और देने का जो समय है दोस्तों वो है दोपहर के 12-1 बजे 2 बजे के बीच, क्योंकि उस वक्त पशु का जो चारा है वो हजम हुआ होता है और उसके बाद पशु का पेट खाली होता है। और गुड़ और आटे को मिलाकर जब आप बॉल्स दोगे तो जो वर्म होते हैं एकदम इस गोली को खाने को आएंगे, इस गुड़ को खाएंगे और उसके साथ साथ इस गोली को भी खा लेंगे और तुरंत ही उनकी मौत होनी शुरू हो जाती है और ख़त्म हो जाती हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए दोस्तों। तो दोस्तों मैं फिर बता दूं, अगर आपको ये बोल्स या कोई भी मेडिसिन चाहिए तो मैं ऑनलाइन आपको दे सकता हूं। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।